इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में आप में से किसी भी एक भी विक्ति को ये लगे कि इस बिजनिस के अंदर हमें इतना ज़्यादा प्रोफिट नहीं हो सकता तो मैं आप लोगों को सिर्फ एक ही बात बोलूगों कि आप अपनी लोकल एरिया के मार्केट में जाएए वहाँ पर इस प्रोड़क के बारे में ट्राई करिए आपको खुछ से यकीन हो जाएगा कि सच में इस प्रोड़क के डिमांड मार्केट के अंदर बहुत जादा है लेकिन ये प्रोड़क हमें एनी टाइम वहाँ पर अवलेबल नहीं मिल पाता है दोस्तो मैं आप लोगों को एक ऐसे बिजनिस के बारे में बताने बहला हूँ जिस प्रोड़क के डिमांड मार्केट के अंदर साल के 300 पैसा दिन रहती है और भारत के ऐसा कोई घर नहीं है जा पर इस प्रोड़क का इस्तेमाल ना होता हो तो दोस्तो आप सोच सकते हैं कि जिस प्रोड़क के डिमांड साल के 300 पैसा दिन होती हो और हर घर के अंदर ये प्रोड़क यूज होता हो तो सोच ये आप उस बिजनिस से कितना ज़्यदा पैसा कमा सकते हैं यहां दोस्तों यह एक ऐसा भी प्रोडक्ट है जो एक छोटे से गाउं के अंदर भी कापी ज्यादा बात्रा के अंदर आप लोगों को पैसा दे सकता है आप इस बिजनिस को एक पोकेट मनी से ही शुरू कर सकते हैं ऐसा नहीं कि आपको इसके अंदर लागों रुपे का इन्वेस्टमेंट करने की जरुवत है आप एक pocket money से इस business को शुरू करके लाखो रुपे की earning आप इस business से कर पाएंगे दोस्तों मैं आप लोगों को guarantee देता हूँ ये वीडियो पूरा देखने के बाद में आप में से एक भी विक्ति ऐसा नहीं होगा जिसको ये business idea पसंद ना आए तो मेरी आपसे यही भी इनती है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए अगर आपको लगता है कि आप इस product को अपने घर पर नहीं बना सकते हैं तो company का जो number दिया गया screen के उपर उस number पे call करके आप bulk में order मंगवा सकते हैं और उसे अपने local area के market में सिर्फ packaging करके sell कर से पितांबरी का नाम तो सुना ही होगा जो कि तांबे पितल के बर्तनों को चमकाने या साफ करने के लिए काम आता है दोस्तों आज मैं आपको पितांबरी powder जिसको बहुत ही घिसना पड़ता है और हमारे हाथ भी खुड़दुरे हो जाते हैं इसका नया और इससे भी बहतर formula जिससे बहुत ही आसानी से मिंटों में बिना किसी powder को घिसे हम तांबे पितल के बर्तन बहुत ही जल्दी चमका सकते हैं हम आज copper और brass के लिए इस magic liquid को बनाना सीखेंगे दोस्तों ये magic liquid सिर्फ 55 से 80 रुपे पर किलो की लागत में तयार हो जाता है यानी 50 ml की bottle लेबल सहित 6 से 7 रुपे तक तयार हो जाती है और market में आसानी से 20 रुपे तक बेच के कम से कम 200% का profit कमा सकते हैं और इंडिया में इसका कितना बड़ा market है आप सभी सोच सकते हैं ये बहुत ही unique formula है अगर आप business करते हैं तो market में अपनी पहचान बहुत जल्दी बना सकते हैं इंडिया के हर घर, मंदिर, पूजा स्थलो में डेली लाखो तामवे पितल के बरतन यूज होते हैं जहां आप इसे supply कर सकते हैं हर घर में पूजा होती है, हर घर में तामवे पितल के बरतन रोज साफ होते हैं हर रिटेल स्टोर पे आप इस पितामवरी लिक्विड को अगर बेचना शुरू करते हैं तो कितना पैसा कमा सकते हैं और ये बिजनेस कितना बड़ा हो सकता है ये सुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले इसके इंग्रेडियेंट्स जान लेते हैं इस तामवे पितल के मैजिक लिक्विड को बनाने के लिए इस और्गनिक कमपाउंड पितामवर पेस्ट को लेंगे जोकी नैचरल सिट्रस फ्रूट से बना है और बहुत ही जल्दी किसी भी तामवे पितल के बरतन को तुरंत साफ कर चमकाने में सक्षम होता है आप देख सकते हैं दोस्तों ये पेस्ट कुछ इस तरह से दिखता है तो सबसे पहले एक प्लास्टिक के बॉल में 50 ग्राम पितामवर पेस्ट को वेट कर लेंगे ये देखी दोस्तों 50 ग्राम पितामवर पेस्ट हमने ले लिया है अब हम इसमें 200 ग्राम पानी डालेंगे यानि 250 ग्राम वाटर को डाल कर टोटल 300 ग्राम वेट कर लिया है उसके बाद अगर हम 100 ग्राम पितामबर पेस्ट लेते हैं तो उसमें 500 ग्राम पानी डालेंगे और अगर 1 किलो पितामबर पेस्ट लेते हैं तो उसमें 5 किलो पानी डालके टोटल 6 किलो बना सकते हैं ये देखिए दोस्तों टोटल वेट 300 ग्राम हो चुका है यानि 50 ग्राम पितामबर पेस्ट और 500 ग्राम पानी अब इसे हमें धीरे धीरे अच्छी तरह से मिक्स करना है अब देख सकते हैं धीरे धीरे ये पितामबर पेस्ट मिक्स होना शुरू हो गया है दोस्तों अब हम इसमें थोड़ा सा केसरिया रंग डालेंगे क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पूजा के सभी कारियों क्रियाओं में केसरिया रंग का बहुत महत्व है इसलिए पूजा के बरतन साफ करने के लिए भी हम इसमें केसरिया रंग का ही यूज़ करेंगे दोस्तों हम इसमें थिकनर डाल कर अपनी आवशक्ता अनुसार इसे थिक कर सकते हैं दोस्तों हमें इसे जादा गाड़ा नहीं बनाना है क्योंकि ये पतला ही अच्छा काम करता है दोस्तों इसे धिरे-धिरे मिक्स करें और आप देख सकते हैं ये एक ट्रांस्परेंट यूनिक सॉलिशन बन चुका है ये तामबे पितल के बरतोनों को चमकाने के लिए बहुत ही स्ट्रॉंग सॉलिशन बन चुका है दोस्तों अब हम इसमें कुछ ड्रॉप्स औरेंज पर्फ्यूम की डालेंगे ताकि जब हम इससे तामबे पितल के बरतोनों को साफ करें तो एक बहुत ही अच्छी फूरूट्स की खुश्बू का एसास हो ये हमारा तामबे पितल के बरतोनों के लिए बहुत ही पावरफुल मैजिक सॉलिशन तयार हो चुका है अब हम इसे टेस्ट करके देखते हैं ये किस तरह से काम करता है इसके रिजल्ट्स दोस्तों मैं आपको लाइव दिखाता हूँ ये देखिए दोस्तों तामबे की इस प्लेट पे लगाते ही इसने अपना कमाल दिखाना शुरू कर दिया है सिर्फ एक सेकेंड में पूरी प्लेट इसने चमका दी है और जहां जहां इसको फैलाते जा रहे हैं वहीं ये तुरंत इसे चमका कर एकदम नया जैसा बना रहा है दोस्तों अब हम इसे कपड़े से इसे पोंच कर पानी से धोलेंगे और आप देख सकते हैं क्या सुनेरी चमक इसमें आ चुकी है कितनी जल्दी इसने पूरी प्लेट को बिल्कुल नया जैसा बना दिया है अब हम इस लोटे पे इसे ट्राय करते हैं ये देखिए दोस्तों इस लोटे पर लगाते ही इसे भी इसने पूरी तरह से चमका दिया है और बिना घिसे ही ये काम करता है सिर्फ एक टच में ये अपना कमाल दिखा देता है अब हम इस छोटे से पात्तर को इससे साफ करके देखते हैं दोस्तों ये सॉलुशन बहुती कम मात्रा में उप्योग होता है और सिर्फ एक टच में ही काम करता है ये देखिए दोस्तों कपड़े से पोंचने के बाद कितना अच्छा ये साफ हो चुका है और रिजल्ट्स आपके सामने हैं दोस्तों आपने देखा था कि ये पात्र कितना काला था और इससे बहुत कम समय में हमने एकदम नया जैसा बना दिया है तामवेक के बरतनों के बाद अब हम इससे पीतल के बरतनों पे भी ट्राय करके देखते हैं आप देख सकते हैं दोस्तों पीतल के बरतनों पे भी ये बहुत ही जल्दी काम करता है और आप इसे कपड़े से पोँचने के बाद पानी से धोना ना भूलें ताकि इसकी चमक ज्यादा दिनों तक बनी रहे तो दोस्तों आपने देखा इसको बनाना कितना आसान है और कितना जल्दी और कितना अच्छा काम करता है दोस्तों अगर आप इसका विवसाय शुरू करते हैं तो ये हर घर में यूज होने वाला कंजूमर प्रोड़क्ट है जो हर दिन यूज होता है इसका मार्केट बहुत ही बड़ा है क्योंकि इंडिया में हर मंदिर में हर घर में पूजा होने से पहले इसको यूज किया जाता है बहुत ही ज्यादा डिमांड है और आप इसे बेच कर बहुत ही अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं सिर्फ इसे टच करके बिना गिसे ये तुरंत इसे साफ करके नया जैसा बना देता है ये देखिए दोस्तों इसकी सुनहरी चमक ये चमक हमको पाउडर को घिसने से नहीं मिलती है तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा पितांबर लिक्विड जो की बहुत ही आसानी से हमने बनाया और इसके लाइव रिजल्ट्स भी आप देख चुके हैं दोस्तों इस लिक्विड को बनाने की लागत सिर्फ पिचित्तर से असी रुपे पर किलो आती है ये बहुत ही स्ट्रॉंग होता है और इससे हातों को भी कोई नुकसान नहीं होता क्योंकि ये और्गेनिक कमपाउंड से बनता है और आपने देखा ही तामबे पितल के बर्तनों को कितनी जल्दी इसने एकदम नया जसा बना दिया है सिर्फ 55 से 80 रुपे किलो में से आप खुद घर पे बना सकते हैं और इसकी छोटी छोटी पैकिंग यानी 50 ml की बोटल में इसे पैक करके मार्किट में सेल कर सकते हैं दोस्तों इसका एक और लाइव रिजल्ट आपको दिखाते हैं ये बहुत ही पुराना पीतल का घड़ा है और इसे हम अपने पितांबर लिक्विट से साफ करके देखते हैं ये देखिए दोस्तों इतने पुराने घड़े को भी इसने सिर्फ कुछ सेकेंड्स में ही एकदम नया जैसा बना दिया है आप इसके रिजल्ट देखी सकते हैं यहाँ इसने काफी जल्दी चमका दिया है और यहाँ काला है दोस्तों इसमें डाले गए सभी कंटेंट्स का हमने एक मिनी पैक तयार किया है जिसको आप मंगवा कर अपने घर पर इस वीडियो में दिखाई गई प्रोसेस के साथ बना सकते हैं दोस्तों हमने और भी कई सारे ब्रैंडिट प्रोड़क्ट्स के फॉर्मूला वीडियो डाले हैं जैसे ब्रैंडिट संसिल्क शैंपू, वैसलिन बोडी लोशन और प्योर एन हर्बल अलोवेरा जेल आप इन वीडियो को जरूर देखें और इसमें यूज होने वाले सभी इंग्रेडियेंट्स जान सकते हैं दोस्तों हमारी वीडियो में बताए इन फॉर्मूलास को देखकर इन रॉम मटेरियल किट के साथ आप घर बैठे इन सभी बेस्ट क्वालिटी प्रोड़क्ट्स को बना सकते हैं इन्हें यूज कर सकते हैं या अगर इसका बिजनेस भी शुरू करते हैं तो कम से कम 300 से 400 प्रतिशत का मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं इसको आडर करने के लिए आप अपने वाट्सअप नंबर से हमें 7974572261 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं साथ ही